Hello dear students, welcome back to the lecture series on sound waves. Uh, this is a lecture on organ pipe. तो organ pipe क्या होता है, कैसा दिखता है, एक्चुअली organ pipe का कॉन्सेप्ट क्या है। ऑर्गन एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, उसको organ pipe बोला गया है। देखिए इसमें कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट उसी टाइप का दिखाया गया है, ठीक है। ये एक पाइप है और यहाँ पर एक म्यूजिक्स को और अच्छा करने के लिए कुछ मॉडिफिकेशन किया गया है। अदरवाइज फिजिक्स में organ pipe का मतलब है सिंपली एक पाइप होता है जिसके अंदर से हवा को इंटरफेयर कराया जाता है प्रेशर जनरेट करके, ठीक है। तो this is a kind of organ pipe. ये सारा organ pipe ही है, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का organ pipe है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। तो कॉन्सेप्ट वहीं पे आता है। लेकिन हम लोग जो organ pipe जब बोल रहे हैं फिजिक्स में, यहाँ पर इस लेक्चर में, इस टॉपिक में, तो उसका मतलब इतना मॉडिफिकेशन नहीं है, बल्कि वो सिंपल सा एक पाइप है जिसका या तो एक एंड ओपन है या दोनों एंड ओपन है, ठीक है। जैसे ये रहा, इसको ध्यान से देखिए तो इसे organ pipe कहा गया है, open and close organ pipe. तो ये जो है ओपन organ pipe है, इस साइड भी ओपन है और इस साइड भी ओपन है, ये ओपन organ pipe है, ठीक है। ये क्लोज organ pipe है। क्लोज का मतलब बोथ एंड क्लोज नहीं होता है, क्लोज का मतलब कि वन एंड क्लोज, ठीक है। तो ये पाइप का काम करेगा। तो ये जो है ये close organ pipe, close organ pipe का मतलब कि वन एंड क्लोज होता है, ठीक है, क्लोज organ pipe है। तो इसमें कुछ चीज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि remember that fixed end is always pressure antinode and displacement node. अब नोड और एंटी नोड का कॉन्सेप्ट जो है वो हम लोगों ने देखा है, क्या होता है, कैसे होता है। Standing wave in air column, organ pipes are such vibrating air column. Organ pipes के अंदर में हम लोग क्या करते हैं, अच्छा इसको एक एक करके मान लीजिए क्या होता है कि जैसे कि अगर हम ये एक organ pipe ले लिए, वन एंड क्लोज है और वन एंड ओपन है। अगर जिस जो एंड ओपन है उस एंड में क्या होता है, वहाँ पर अगर ट्यूनिंग फॉर्क रख दिए और वाइब्रेट करा रहे हैं, वाइब्रेट करा रहे हैं तो इसके अंदर का एयर कॉलम जो वाइब्रेट होगा, मतलब इस तरह से प्रेशर और रेयरफैक्शन क्रिएट होगा जो कि अंदर की तरफ मूव करेगा, फिर यहाँ से रिफ्लेक्शन होगा, फिर इससे टकराएगा, ओरिजिनल वाला जो सोर्स है उससे टकराएगा, और लास्ट में क्या होगा कि एक स्टैंडिंग वेव स्टेब्लिश होता है। और वो स्टैंडिंग वेव जो स्टेब्लिश होता है उसमें क्या होगा कि ओपन organ pipe जहाँ पे, वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट सबसे ज़्यादा होगा पार्टिकल का। इसका मतलब यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड होगा और प्रेशर नोड होगा। यही चीज़ यहाँ पे बोला रहा है कि fixed end is always pressure anti node.
and displacement node. ठीक है, अगर ये फिक्स्ड एंड है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रेशर होगा, यहाँ का पार्टिकल मूव नहीं करेगा, क्लोज एंड है तो, तो क्लोज एंड पे हमेशा ये होता है। ठीक है, अच्छा जब रिफ्लेक्शन होता है उसकी बात करें, यहाँ क्या हो रहा है, रिफ्लेक्शन हो रहा है। अगर ये पाइप है, यहाँ पर अगर हम ट्यूनिंग फॉर्क से वाइब्रेट करा रहे हैं तो ये जो पाइप है यहाँ से जब रिफ्लेक्शन होगा तो चाहे वो रिफ्लेक्शन हम लोग देख चुके हैं रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन में कि जब जो इंसिडेंट वेव है उसका भी प्रेशर एंटीनोड है और जो, अ, रिफ्लेक्टेड वेव है उसका भी प्रेशर एंटीनोड है यहाँ पे, और यहाँ पे उल्टा होता है, पाई का डिफरेंस हो जाता है, ये सब देख चुके हैं। ठीक है, किस तरह से स्टैंडिंग वेव जनरेट होता है वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो क्लोज्ड organ pipe जो है वो उसके ऊपर में कुछ स्टडी किया जाए क्लोज organ pipe से शुरू करके। मान लीजिए क्लोज्ड organ pipe में ये एग्जाम्पल वेव की तरह अगर हम लोग दिखा सकते हैं, मान लीजिए ये इस टाइप से दिखाते हैं, क्लोज एंड है ये और ये ओपन एंड है। तो यहाँ से हमने मान लीजिए कि एक वेव पल्स को छोड़ा है ऐसे, और ये वे-, वेव पल्स जो है ट्रेवल कर रहा है we velocity से, साउंड की वेलोसिटी से जा रहा है, जा रहा है, जाते जाते क्या यहाँ पे टकरा करके वापस आ रहा है। फिर ये प्रेशर वेव में नीचे दिखाने का कोई मतलब है नहीं, प्रेशर वेव है, सेम प्रेशर वेव ऊपर आ रहा है, वापस आ रहा है, वापस आने के बाद फिर इसी से टकराता है जो हम बताए थे पहले पिछले लेक्चर में, और किससे टकराएगा, फिर यहाँ पर जो ट्यूनिंग फॉर्क है उससे फिर क्या करेगा, फिर से टकराएगा, तो ऐड हो जाएगा इसका एम्पलीट्यूड प्रेशर वेव के साथ अगर टकरा रहा है तो ओपन एंड में क्या होता है, फिर से रिफ्लेक्शन होता है और यहाँ पर पाई का डिफरेंस भी आ जाता है, हाँ, रिफ्लेक्शन हो जाता है, जो प्रेशर है वो रिफ्लेक्शन हो जाता है, जो रिफ्लेक्शन है वो प्रेशर हो जाता है। लेकिन ये दोनों इंटरफेयर करके एक नया वेव बनाता है, तीसरे के साथ ऐड होकर के, तीसरा कौन सा है जो फिर से जनरेट हो रहा है, तो ये एक वेव बनाता है। क्लियर, तो ये चला जाएगा, यहाँ पर एक दूसरा एम्पलीट्यूड प्रेशर एम्पलीट्यूड बन करके जाएगा और फिर वही चीज़ रिपीट होगा। और ये कब तक होगा, it happens until and unless the energy generated by tuning fork become the losses in the energy in the incoming and outgoing journey, इसके बराबर हो जाएगा तो फिर वो स्टैंडिंग वेव डेवलप हो जाएगा। ठीक है, तो फेज डिफरेंस मान लीजिए कि जो रिफ्लेक्टेड वेव है वो यहाँ से गया, मान लीजिए लेंथ है एल, organ pipe का लेंथ एल है, तो एक बार गया और एक बार आया तो टू एल लेंथ हो गया एक वेव को आने और जाने में, तो उसकी वजह से यहाँ पर कुछ पाथ डिफरेंस क्रिएट हो गया। तो phase difference due to path difference कितना हो जाएगा, क्लियर है, समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं कि एक वेव पल्स गया, जाने के बाद रिफ्लेक्ट होके बाद वापस आया, यहाँ तो कोई डिफरेंस होता नहीं है, बोल, बोल चुके हैं ऑलरेडी पिछले लेक्चर में, देखिए जाके। लेकिन यहाँ पर ओपन एंड पर पाई का क्या होता है, पाथ डिफरेंस पाई का फेज डिफरेंस हो जाता है, ठीक है। तो पाई का फेज डिफरेंस हो गया रिफ्लेक्शन की वजह से, और पाथ डिफरेंस है ऑलरेडी जाने और आने की वजह से। तो दूसरा वाला वेव जो यहाँ से वापस रिफ्लेक्ट होके जाएगा उसमें टोटल जो डिफरेंस है कितना हो जाएगा वो देखते हैं, ठीक है। तो phase difference due to path difference कितना हो जाएगा, ये phase difference due to path difference ये हो जाएगा, मान लीजिए कि टू एल पाथ डिफरेंस है और उसके बाद टू पाई बाई लैम्डा ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगा four pi L by lambda, ये हो गया फेज डिफरेंस पाथ डिफरेंस की वजह से। और extra path, extra phase difference कितना है, पाई ड्यू टू रिफ्लेक्शन। तो इस तरह से टोटल फेज डिफरेंस कितना हो गया, ठीक है, ये आ गया। अब क्या है कि अगर मान लीजिए कि रिफ्लेक्टेड वेव और दूसरा कौन सा वेव है जो ओरिजिनेट, ओरिजिनेट हो रहा है वो वेव है, वो मिल करके कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनाना है, सपोज कीजिए। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस अगर बनाता है तो वो उसमें कौन सा कंडीशन होगा जिससे कि ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बने, ठीक है। तो फॉर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस दो वेव अगर एक ही डायरेक्शन में जा रहा है तो वो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब बनाएगा, जब phase difference integral multiple of two pi होगा। इसका मतलब when pi plus four pi L by lambda is equal to कितना होना चाहिए, टू एन पाई होना चाहिए, where n equal to zero one two etcetera. यहाँ से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से आपका ना लेंथ का एक फॉर्मूला आएगा कि लेंथ जो होना चाहिए वो किसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो लेंथ जो आ जा रहा है वो आ जा रहा है length equal to two n minus one pi by L, sorry two n minus one, pi तो हट जाएगा इधर से, two n minus one lambda by four, ठीक है। और जैसे ही एन माइनस वन करेंगे तो एन इक्वल टू जीरो नहीं होगा, एन इक्वल टू वन से शुरुआत होगा, तो अदरवाइज नेगेटिव हो जा रहा है, ठीक है। तो अगर इसी को हम लोग अगर एन इक्वल टू जीरो लिखना होगा तो ऐसे लिख सकते हैं, L equal to two n plus one lambda by four अगर लिखते हैं तो एक एन बढ़ा दिए तो यहाँ से n equal to zero one two, कहने का मतलब odd multiple of lambda by four, length equal to odd multiple of lambda by four. Lambda क्या है, जो वेवलेंथ उसके अंदर में जनरेट हो रहा है, जो, जो भी फ्रिक्वेंसी जनरेट हो रहा है वो हो रहा है।
ठीक है। और fixed end is always pressure antinode. Pressure fixed end जो होता है हमेशा वहाँ पर मैक्सिमम प्रेशर रहेगा, इसलिए वो प्रेशर एंटीनोड कहलाएगा और डिस्प्लेसमेंट का नोड कहलाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे समा-, स-, सवाल आ रहा है कि हमारे पास एक फॉर्मूला है कि v equal to frequency into lambda, velocity का जो होता है ना, तो since we have L equal to कितना होता है two n plus one lambda by four and v equal to nu lambda, तो यहाँ से आ जाएगा lambda equal to v by nu, nu मैंने फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ से आपको एक फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला आएगा two n plus one V by four L, ठीक है। ये देखिए आ रहा है कि नहीं। तो ये जो इक्वेशन आया ये आया normal mode of vibration for closed organ pipe, normal mode of vibration for closed organ pipe frequencies, and these frequencies are called normal frequency और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, ठीक है, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, जहाँ पर एन क्या है, n equal to zero one two etcetera, clear है। So frequencies are called normal frequency और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, ठीक है। डायग्राम कुछ दिखाया गया है, क्या है, मान लीजिए कि ये प्रेशर का प्रेशर नोड, ये प्रेशर दिखाया गया है, इसमें ऊपर वाला जो है वो प्रेशर डायग्राम है प्रेशर के लिए, और नीचे वाला डिस्प्लेसमेंट के लिए, दोनों अलग-अलग। तो मान लीजिए पहला ये फंडामेंटल जब n equal to one put करेंगे तो यहाँ पर एक क्या बनेगा, प्रेशर नोड बनेगा, और यहाँ पर प्रेशर एंटी नोड। तो फिक्स्ड एंड पर हमेशा प्रेस, फिक्स्ड एंड पर हमेशा प्रेशर एंटी नोड बनता है, दिख ही रहा है। और यहाँ पर तो इसमें नंबर ऑफ लूप्स इस तरह से बनाने हैं, तो पहला ये हाफ लूप ये बना, फिर उसके बाद ये बना, देखिए ठीक। इसके नेक्स्ट वाला जो बनेगा उसमें दो एंटीनोड, एक एंटीनोड बीच में आ जाएगा, इसमें दो एंटीनोड बीच में आ गया, एक दो, ठीक है। इसी तरह से और भी आते जाएंगे। यहाँ पर देखिए ठीक वही इन्वर्ट कर दिया गया, नोड को एंटीनोड कर दिया गया है, तो वो डिस्प्लेसमेंट का डायग्राम बन गया, ठीक है। पता है हमें कि डिस्प्लेसमेंट और प्रेशर में पाई, पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है, जो प्रेशर नोड है वो डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड हो जाता है। इसमें क्या है आपका एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कैलकुलेशन जो है आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। ऐसे देखिए कि जैसे मान लीजिए ये टोटल लेंथ एल है, ठीक है, तो ये जो है ये अगर पूरा ऐसे जाता तो हाँ लैम्डा बाई टू होता, क्योंकि एक वेव जो होता है वो पूरा ऐसे जाके तब जाके वापस ऐसे आता है तब ना होता है। तो ये जो है लैम्डा बाई फोर है, तो यहाँ पर डायरेक्ट लिख सकते हैं फंडामेंटल टोन के लिए L equal to lambda by four, ठीक है, फंडामेंटल, फंडामेंटल, अ, इसके लिए रेजोनेंस के लिए। तो lambda equal to V by nu लिखिए, तो यहाँ से न्यू इक्वल टू आ गया वी बाई फोर एल, आया कि नहीं देखिए। ठीक इसी तरह से इसके लिए अगर दूसरे वाले के लिए लिखना हुआ, ये तो हो गया फंडामेंटल वाइब्रेशन, ये फर्स्ट वाले डायग्राम के लिए आया। सेकेंड वाले डायग्राम जो कि फर्स्ट हार्मोनिक है, तो इसको देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है वो आपका lambda by two lambda by four है और ये एक थ्री लैम्डा बाई फोर हो गया। तो ठीक है, सेकेंड हार्मोनिक के लिए क्या लिखेंगे, सेकेंड हार्मोनिक इसके लिए लिखेंगे एल इक्वल टू कितना हो जाएगा वेवलेंथ के टर्म में, यहाँ से यहाँ तक हो गया लैम्डा बाई फोर, फिर ये हो गया two lambda, three lambda by four, three lambda by four, और लैम्डा को वही चीज़ three V by four nu, ये भी है। तो यहाँ से न्यू इक्वल टू जो न्यू वन आ गया फर्स्ट हार्मोनिक का, सेकेंड हार्मोनिक नहीं, ये तो फर्स्ट हार्मोनिक कहलाएगा ना, पता नहीं जो भी, nu equal, nu equal to कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका three V by four L. तो यहाँ एक चीज़ इंटरेस्टिंग है, पहला one V by four L, दूसरा three by V by four L, और इसके लिए देखिएगा लास्ट वाले के लिए तो five V by four L आ जाएगा, समझे। तो five V by four L आ जाएगा। तो they are actually odd multiple of, ठीक है, and so on. So frequencies are odd multiple of V by four L, ठीक है। तो जो न्यू एनथ फ्रीक्वेंसी होगा वो कितना हो जाएगा, ऑड मल्टीपल लिखना है तो two N plus one V by four L, यहाँ पर N equal to zero one two three put कर दीजिए, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गया। अब ओपन organ pipe के बारे में देखते हैं। ओपन मतलब both end open, open organ pipe both end open होता है, ठीक है। तो here pi phase difference occurs at both end, दोनों तरफ होता है, ठीक है, due to reflection and therefore net phase difference जो होता है वो कट जाता है, टू पाई का हो जाता है। So cancel only phase difference होता है वो किसके, केवल पाथ डिफरेंस की वजह से होता है। मतलब ये हुआ इसका कि यहाँ से जो वेव जा रहा है ट्यूनिंग फॉर्क से, वो जाता है, जब यहाँ रिफ्लेक्ट होता है तो कोई फेज डिफरेंस पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं है, लेकिन जब यहाँ से होता है, यहाँ फेज डिफरेंस पहले होता था, मैंने यहाँ, एक सेकेंड, यहाँ पर पाई का फेज डिफरेंस हुआ ओपन एंड पे रिफ्लेक्शन की वजह से, वापस यहाँ पे पाई का फेज डिफरेंस हो गया तो नेट फेज डिफरेंस जीरो हो गया। तो केवल पाथ डिफरेंस की वजह से फेज डिफरेंस हुआ, रिफ्लेक्शन की वजह से किसी एंड पे नहीं हुआ। तो लिखते हैं here pi phase difference occurs at both end, both open end ends, दोनों एंड्स पे होता है due to reflection. Hence net phase difference 2 pi, 2 pi का मतलब कैंसिल, सो कैंसिल, 2 पाई बोलो चाहे जीरो फेज डिफरेंस बोलो, एक ही बात है, ठीक है। So only phase difference is due to path difference, extra path travelled by reflected wave, ठीक है। इंटरफेरेंस का कॉन्सेप्ट क्या है? यही है कि जो रिफ्लेक्टेड वेव है और जो ओरिजिनली जनरेटेड वेव है ट्यूनिंग फॉर्क के द्वारा, वो दोनों इंटरफेयर करके ये स्टैंडिंग वेव बना रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब डेल्टा एक्स जो हो गया that is equal to two L, ठीक है। तो जो डेल्टा, डेल, अ, फेज डिफरेंस जो हो जाएगा डेल्टा, नॉर्मली उसको पाथ, पाथ, पाथ फाई बोलते हैं, चलो। So delta phi is equal to two pi by lambda into two L, मतलब four pi by lambda, four pi L by lambda, ठीक है। अब क्या है कि अगर इसको कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनाना है तो कब होगा? Constructive interference takes place if delta is this is this phi equal to two n pi, resonance करा रहे हैं टू एन पाई, तो टू एन पाई हो जाएगा, इसका मतलब कि four pi L by lambda this is equal to two n pi. यहाँ से आप देखिए टू पाई टू पाई हट गया तो टू एल बाई लैम्डा हो गया, ठीक है। Two L by lambda equal to n. और, और एक चीज़ क्या है आपके पास, v equal to lambda equal to V by nu होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका nu equal to n V by two L आ जाएगा, ठीक है। Why? Because lambda equal to V by nu, nu is frequency, V और न्यू में कंफ्यूज नहीं होना है। ये हो गया N V by two L. यहाँ पर एन क्या है, N equal to one two three, ठीक है। तो इसके जो डिफरेंट मोड्स होते हैं, मान लीजिए फंडामेंटल मोड न्यू जीरो, उसको फंडामेंटल मोड बोलेंगे, जहाँ पे N equal to one put करने पे आएगा तो one V by two L, nu one करेंगे तो two V by two L, N equal to three करेंगे तो three V by two L, ठीक है। फोर करेंगे N equal to zero one two, अच्छा न्यू टू नहीं लिखे ना, टू, इसी तरह से न्यू थ्री करेंगे तो four V by two L. So all, all harmonics are present, दिख रहा है ना। तो all harmonics, all harmonics of fundamental note are allowed, all harmonics are allowed, ठीक है, फंडामेंटल का all harmonics. There are no missing harmonics in open organ pipe. उसमें था ऑड मल्टीपल ऑफ फंडामेंटल, इसमें कोई मिसिंग नहीं है, ऑल हार्मोनिक्स, ठीक है। The quality of sound from an open organ pipe is therefore richer than that of closed organ pipe, क्योंकि कोई मिसिंग हार्मोनिक नहीं है। क्लियर है यहाँ पे। अब देखिए, जब हम लोगों ने ओपन organ pipe का देखा है तो ओपन organ pipe के जो डायग्राम्स हैं वो कुछ देख सकते हैं। ओपन organ pipe में किस तरह से मान लीजिए कि, अ, नोड और एंटी नोड्स बन रहा है, तो ओपन organ pipe है तो यहाँ पर क्या बनेगा, प्रेशर नोड, और यहाँ भी बनेगा प्रेशर नोड, ठीक है। अल्टरनेट मेथड है फटाफट करने के लिए। तो बीच में एक प्रेशर एंटी नोड बना दीजिए, ये हो गया। ये दूसरा अगर बनाइएगा तो दूसरा वाला क्या बनेगा, दूसरा वाला में यहाँ यहाँ तो है ही, एक बीच में भी प्रेशर का एंटी नोड बना दीजिए, ये, ये तीसरा अगर बनाना है, ठीक है, सेम लेंथ में तीसरा, एक दो तीन चार, टोटल चार बन जाएगा, रफली है। तो ये क्या हो गया, इसमें हो गया L equal to lambda by two, इसमें कितना हो जाएगा L equal to lambda by two lambda two, two lambda by two, इसमें कितना हो जाएगा one two three, three lambda by two, और lambda equal to V by nu करिए तो अपने आप आ जाएगा। फर्स्ट वाले के लिए आ जाएगा कितना, nu equal to, a, V by two L आ जाएगा, यहाँ पे two V by two L आ जाएगा, यहाँ पे three V by two L आ जाएगा, थ्री लैम्डा बाई टू। जब कभी फॉर्मूला या चीज़ें भूल जाएँगे आप तो उतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, फट से ड्रॉ कर लीजिए और देख लीजिए, मुश्किल से आप दस सेकेंड लगेगा ड्रॉ करके देखने में, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो ये था organ pipe के बारे में, क्लियर हो गया सारा चीज़। इसके बाद क्या होता है कि जो एक एंड करेक्शन है उसमें क्या होता है कि हम लोग जो एज्यूम करते हैं कि प्रेशर नोड जो बन रहा है वो एकदम एंड पे बन रहा है, ऐसा होता नहीं है, एंड से थोड़ा ऊपर बनता है प्रेशर नोड, क्योंकि यहाँ का जो एयर कॉलम है, ठीक है, वो, अ, थोड़ा सा ऐसा नहीं है कि एकदम वाइब्रेट, अ, सबसे ज़्यादा वाइब्रेट करता है, यहाँ का, यहाँ पर जा कर के प्रेशर नोड बनता है, ठीक है।
तो वो एंड करेक्शन है। हम लोगों ने अज्यूम किया हुआ है कि प्रेशर नोट्स एग्जैक्टली एंड पे बनता है ओपन organ pipe में, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि एयर प्रेशर जो बाहर का जो एयर प्रेशर है, आउट, आउटसाइड एयर प्रेशर की वजह से, तो एक्स्ट्रा लेंथ ऐड कर देते हैं तो उसको हम लोग एंड करेक्शन बोलते हैं, ठीक है। और प्रैक्टिकली देखा भी गया है कि एंड करेक्शन जरूरी है। क्या है end correction? We have assumed that pressure notes occurs exactly at the end of an open organ pipe. Pressure node, right? However, in fact, the node is formed slightly above the open end because of the air pressure outside. Therefore, an extra length D is added to the length of air column in all formula. This is end correction. Clear है? तो जो हम लोग लिखते थे L equal to, मान लीजिए कि क्लोज वाला ले लेते हैं, तो प्रेशर का जो ये डायग्राम है इसमें हम लोग लिखते थे, क्या लिखते थे, L equal to lambda by four लिखते थे। तो अब लिखेंगे L plus D, यहाँ पे D क्या है, end correction, L plus D equal to lambda by four, ये एंड करेक्शन है। क्लियर है?
ये देखिए क्या बोल रहा है, find the fundamental first overtone and second overtone frequency of an open organ pipe of length 20 centimetre. Speed of sound in air. Open organ pipe में सबसे पहले अगर आप फॉर्मूला याद रखते हैं for open organ pipe frequency nu N का एनथ हार्मोनिक का क्या होता है, nu N equal to N V by two L. याद कीजिए, अगर आप याद करिएगा ओपन organ pipe के केस में तो ये होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि याद ही हो, आप ओपन organ pipe का बहुत ईजिली बना सकते हैं, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट नोड, डिस्प्रेसर अगर प्रेशर में बनाना चाहते हैं तो ये रहा प्रेशर एंटी नोड बनता है बीच में, ये ओपन organ pipe है। इसमें सिंपल सा दिख रहा है कि लेंथ जो है वो एल, वो क्या है, लैम्डा बाई टू हो रहा है, और लैम्डा इक्वल टू क्या होता है, we by new, तो we by two new, इसका मतलब न्यू इक्वल टू क्या हो गया, we by two L. दूसरा बार करिएगा तो वही हो जाएगा N V by two L, ठीक है, two V by two L, three V by, इसलिए N V by two L. और याद रहना चाहिए all harmonics are present in open organ pipe, तो N V by two L है। अब बोल रहा है क्या, फंडामेंटल निकालना है, फर्स्ट ओवरटोन निकालना है, सेकेंड ओवरटोन फ्रीक्वेंसीज। तो न्यू जीरो कितना हो जाएगा, only V by two L, V कितना है three forty by two L, length कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ये जीरो पॉइंट फोर मीटर हो गया। तो फ्रीक्वेंसी कितना हो गया, देख रहे हैं सत्रह, ये हो जाएगा आठ सौ पचास हर्ट्ज।
ठीक है। इसी तरह से न्यू वन जो हो जाएगा फर्स्ट ओवरटोन वो हो जाएगा कितना, आ, दो पुट करेंगे एन इक्वल टू, तो इसका दो गुना, दो गुना कितना हो जाएगा two in two nu naught, और टू न्यू नॉट हो जाएगा सत्रह सौ हर्ट्ज। और न्यू थ्री सेकेंड हार्मोनिक की बात करें तो थ्री न्यू नॉट, और ये हो जाएगा आठ एक चौबीस सौ पच्चीस सौ पचास हर्ट्ज। क्लियर है? कर क्या रहे हैं इसमें हम लोग, कैसे न्यूमेरिकल सॉल्व हो रहा है उस पर ध्यान दीजिए। फॉर्मूला का इस्तेमाल कर रहे हैं, थियोरी, थियोरी को कहीं ना कहीं बैक ऑफ माइंड में रखे हुए, तभी फट से बन रहा है, अदरवाइज फिर से डिराइव करना शुरू कर देंगे। ऐसा नहीं करना है। In standing wave pattern in a vibrating air column nodes are formed at a distance of 4 centimetre. ठीक है, if the speed of sound in air is this, what is the frequency of the source? समझे? नोड्स आर फॉर्म्ड, क्या बोल रहा है, at a distance of 4 centimetre. जाहिर सी बात है स्टैंडिंग वेव पैटर्न में वाइब्रेटिंग एयर कॉलम में नोड्स बन रहा है, तो दो नोड्स के बीच जो होता है डिस्टेंस कितना होता है, distance between two nodes lambda by two, consecutive nodes equal to lambda by two. तो इसका मतलब लैम्डा बाई टू जो है वो 4 सेंटीमीटर है, तो यहाँ से लैम्डा हो गया 8 सेंटीमीटर। तो फ्रीक्वेंसी जो होगा nu, nu equal to V by lambda, और वी दे दिया है आपका 328 और लैम्डा 0.08 अगर मीटर में करना है तो, सॉरी फ्रीक्वेंसी क्योंकि मीटर पर सेकेंड था, तो इसको, आ, कर दीजिए डिवाइड, ये हो जाएगा आपका 4100 हर्ट्ज, और इसको 4.1 किलो हर्ट्ज भी बोल सकते हैं। क्लियर है? बहुत इजी सवाल है। नेक्स्ट पढ़िए, in a resonance column, resonance air experiment हो रहा है, tuning fork of frequency 400 hertz is used. The first resonance is observed when the air column has a length of 20 centimeter and the second resonance is observed when the air column has a length of 62 centimeter. ठीक है, find the speed of sound in air and how much distance above the open end does the pressure node form. तो ऐसा हो क्यों रहा है? दो फर्स्ट एक बार तो सपोज कीजिए हो क्या रहा होगा, दो कंसेक्यूटिव रेजोनेंस जो हो रहा है उसके बीच में क्या हो रहा है, दो कंसेक्यूटिव एक लैम्डा बाई टू का डिफरेंस हो जाता है लेंथ में। ठीक है, कैसे मान लीजिए कि यहाँ पर एक बन रहा है, आ, ये तो क्लोज्ड ओपन पाइप होगा क्योंकि वाटर है, वाटर लेयर, मान लीजिए ये वाटर का लेयर है ट्यूब में, ठीक है, और यहाँ एयर कॉलम जनरेट हो रहा है इस टाइप से, मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट नोड एंटी नोड बना रहे हैं तो कुछ इस टाइप का बना, और जो नेक्स्ट बनेगा लेंथ वो क्योंकि एक ही फ्रिक्वेंसी का बनाना है तो पानी को मान लीजिए नीचे करते गए नीचे करते गए तो इसमें दूसरा वाला बनेगा, एक नोड बीच में बन जाएगा, एक यहाँ पे बनेगा, ऐसे कुछ बना दे रहे हैं, ठीक है। तो ये lambda by, lambda by four है, ठीक है। प्रेशर, हाँ डिस्प्लेसमेंट ड्रॉ कर रहे हैं ये, तो ड्रॉ किए तो ये हमारे पास दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आया ये देखिए, डिफरेंस कितना आ जाएगा। अगर ये लैम्डा बाई फोर है, ये थ्री लैम्डा बाई फोर है, ठीक है, तो L two minus L one, L two minus L one जो हो जाएगा वो हो जाएगा three lambda by four minus lambda by four, that is two lambda by four, that is lambda by two. तो L two minus L one कितना है, sixty two minus twenty centimetre, this is equal to lambda by two. So lambda equal to forty two centimetre, माने एट्टी फोर सेंटीमीटर हो गया, मतलब lambda equal to zero point eight four metre. अब सवाल है स्पीड पूछा है, तो v equal to frequency into lambda, frequency four hundred hertz दिया है, इंटू लैम्डा 0.84 है, तो ये आठ सौ का बत्तीस अराउंड three thirty six metre per second आएगा, three thirty six metre per second अगर सॉल्व करते हैं तो। पार्ट ए हो गया। पार्ट बी बोल रहा है how much distance above the open end does the pressure node form. इसका मतलब कि प्रेशर नोड जो बोल रहे हैं हम लोग, प्रेशर नोड जो फ-, बन रहा है, ये तो डिस्प्लेसमेंट का ड्रॉ किए हैं ना, तो प्रेशर का ठीक यहाँ पे नोड बनेगा, थोड़ा ऊपर बनता है। तो <clears throat> फर्स्ट वाले डायग्राम को देखेंगे तो हम लोग लिखेंगे frequency 400 nu equal to V by four L, lambda by four होता है तो, तो lambda by four, L equal to lambda by four की जगह L plus something distance by lambda by four होगा, याद कीजिए, ठीक है, एंड करेक्शन जिसको बोलते हैं। तो L plus D equal to lambda by four, तो D equal to lambda by four मतलब कितना, zero point eight four by four minus L, L कितना दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, तो eighty four by four twenty centimetre, zero point eight नहीं लेकर के सेंटीमीटर में लिखते हैं इसको, ठीक है, सेंटीमीटर में ही लिखते हैं डायरेक्ट 84 सेंटीमीटर। तो ये हो गया twenty one minus twenty that is one centimetre, मतलब कि एंड से 1 सेंटीमीटर थोड़ा सा ऊपर में, ये जो है ना ऊपर में बनेगा प्रेशर नोड, जो कि एकदम मुंह पे बनना चाहिए, वो ऊपर में बनेगा। क्लियर है।
I think ये प्रॉब्लम भी आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए क्या है। नेक्स्ट बोलता है 45, नेक्स्ट प्रॉब्लम बोलता है कि an open organ pipe has a length of 5 centimetre, find the fundamental frequency of vibration of this pipe. ये तो बिल्कुल इजी हो गया। What is the highest harmonic such a, of such a tube that is in the audible range, मतलब 20,000 हर्ट्ज से नीचे का हाईएस्ट हार्मोनिक देखना है। Speed of sound in air is this and the audible range is 20 to 20, ठीक है। What is the highest harmonic, highest harmonic मतलब हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी, हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी मतलब 20,000 से कंपेयर कर लेंगे। तो सबसे पहला देखते हैं, ए नंबर बोलता है ओपन organ pipe है, ओपन organ pipe में सारे हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं, N V by two L, ठीक है, न्यू एन, ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा तो ज़्यादा इजी हो जाएगा। N V by two L होता है ये, तो इसमें एन रख देते हैं, वी वी थ्री फोर्टी है और टू एल की बात करें तो फाइव सेंटीमीटर है, two into, uh, point zero five, ठीक है, मीटर में बात करते हैं, तो ये हो गया पॉइंट वन, मतलब कि three four zero zero N इतना आया, ठीक है, three four zero zero N. अब फंडामेंटल पूछा है, फाइंड द फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी, तो फंडामेंटल मतलब for N equal to one, N equal to one मतलब वी, वी जीरो, अब we zero का वैल्यू कितना होगा, three four zero zero hertz, एक नंबर हो गया। दूसरा नंबर बोला है कि what is the highest harmonic of such a tube that is in this range, तो हाईएस्ट हार्मोनिक क्या किया जाए, N V by two L, मतलब कि, आ, three four zero zero N जो है, थ्री बी पार्ट करते हैं, ठीक है, three four zero zero N जो है, this should be what, greater than twenty and less than twenty thousand, यही तो है। तो एन लेफ्ट वाले साइड से मतलब है नहीं हमको, हमको है कि, कि N should be less than twenty thousand divide by three four zero zero, दो जीरो दो जीरो गया तो आपके पास हो गया two hundred by thirty four. So N should be, तो नियरेस्ट डिजिट निकालिए क्या होगा, two hundred by thirty four, ये अप्रॉक्सीमेटली कितना आएगा, टू हंड्रेड फाइव प्लस के आसपास आ जाएगा, ठीक है, twenty by twenty by three point four. तो इसको अगर करिए तो this is coming out to be five plus, क्योंकि छः से करिएगा तो छः चौके चौबीस, चौबीस दो चौथे अठारह बीस, ट्वेंटी प्लस हो जा रहा है, तो सिक्स नहीं होगा, फाइव प्लस, तो इसका मतलब एन इक्वल टू फाइव हो गया। Therefore N equal to five देगा हाईएस्ट हार्मोनिक, ठीक है, तो एन इक्वल टू फाइव तो हाईएस्ट हार्मोनिक क्या हो जाएगा ऑडिबल रेंज में, highest harmonic in audible range five put कर दीजिए, वो हो जाएगा आपका
Three four zero zero into five hertz, तो कितना हो जाएगा ये सत्रह, सेवनटीन थाउजेंड, ठीक है, सेवनटीन थाउजेंड हर्ट्ज या सेवनटीन किलो हर्ट्ज। क्लियर है? नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, two successive resonance frequencies in an open organ pipe are 19444 hertz and this hertz. Find the length of the tube, the speed of sound in air is two successive. तो एक को मान लेते हैं एन प्लस वन एथ था और दूसरा को मान लेते हैं एन एथ हार्मोनिक। क्लियर है? उसमें मान ही सकते हैं, उसमें क्या है, ओपन पाइप है तो ओपन पाइप के लिए फॉर ओपन पाइप फॉर्मूला क्या होता है, न्यू एन फ्रीक्वेंसी जो होता है वो होता है N V by two L, ये होता है। लेंथ ऑफ लेंथ हमें पता करना है, एन वी बाई ट्वेल्व होता है। तो मान लीजिए सक्सेसिव करना है तो एक एन प्लस वन ले लिए, अब माइनस न्यू एन कर दिए, डिफरेंस ले लेते हैं दोनों का, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका just V by N plus one V by twelve minus N V by twelve, जो कि हो जाएगा सिंपली we by twelve, ठीक है। तो nu N minus nu N, nu N plus one minus nu N, तो इसका मतलब पच्चीस सौ बानवे minus nineteen forty four, this is equal to V by twelve, V three twenty four metre per second है, टू और लेंथ निकालना है तो एल कर देते हैं, तो यहाँ से आप निकालिए कितना आ जाएगा एल का वैल्यू, डिफरेंस करिएगा तो ये, अ, <clears throat> सिक्स फोर्टी एट आ रहा है, six forty eight equal to, six forty eight equal to दो one sixty two by L, so therefore L equal to, so therefore L equal to one sixty two by six forty eight, one sixty two by six forty eight, six forty eight, ठीक है। और this is coming out to be around 25 centimetre, ये मीटर में है, ठीक है, मीटर में। So this is equal to 25 centimetre. Calculation थोड़ा खुद से कीजिए, कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं, ओके। और कैलकुलेशन इजी भी करना हो तो कैसे कर सकते हैं, ट्रिपल जीरो करके अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेट कीजिए, आ-, आपको आ जाएगा अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन। जैसे यहाँ पर अगर एग्जांपल दें अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन का, तो जैसे 162 है, डबल जीरो कर दिए, सेंटीमीटर हो गया, डिवाइड बाई 64 8 है ना, तो मान लीजिए कि, हम्म, 16 यहाँ रखते हैं, 16, 1/4 हो जाएगा, ठीक है, 1/4 ऑफ 100, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये इसको हटा के इंटू 100 रहने देते हैं अभी, तो सोलह चौके चौंसठ अप्रॉक्सीमेटली ये आ जाएगा, 4 टाइम्स में कट जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली का ये 4 टाइम्स ही हो रहा है, फोर टाइम्स हो रहा है, होता रहा है, चार दूना आठ, चार दूना आठ, ठीक है, ठीक, फोर टाइम्स कर रहा है, तो ये 25 सेंटीमीटर आ रहा है, ठीक है, तो ये 25 सेंटीमीटर आ रहा है, ओके।